तुम दोनों में से, उन चारों में से, ऊपर से दूसरा, नीचे से दूसरा, अंदर वाले कमरे से, तीन दुकान छोड़ के, नीचे वाले कमरे से, दीवार के सहारे। क्या आपको पता है कि हम इन्हें English में कैसे कह सकते हैं? अक्सर लोग कंफ्यूज हो जाते हैं जब इस तरह की बातों को English में करना होता है। एक्चुअली किसी ने कमेंट करके मुझसे कहा कि इस तरह की बातों पर एक video lesson बनाया जाए। That's what I am doing. तो इस video को एंड तक ज़रूर देखना, आप सीख जाएंगे कि किस तरीके से हम कुछ prepositions के कॉन्सेप्ट्स को यूज़ करके इस तरह की बातों को English में कर सकते हैं। आपकी प्रैक्टिस साथ में होती रहेगी, क्योंकि मेरे बताने से पहले आप ज़रूर बताने की कोशिश करना कि किसी बात को English में कैसे कहें। जैसे इसको देखिए, तुम दोनों में से पैसे कौन देगा, इसे English में कैसे कहेंगे? तुम दोनों में से कौन, which one of you two will give the money, which of you two will give the money, यानी आप दोनों में से कौन देगा पैसे। वैसे मैं आपको बता दूं, one of, some of, all of, two of, which of, इसके ऊपर मैंने पहले से एक video बनाई थी, उसका लिंक आपको यहीं पर मिल जाएगा। इस video को देखने के बाद आप उस video को देख सकते हैं। उसमें मैंने डिटेल में इस तरह की बातों को बताया था कि all of, some of, half of, इसके ऊपर सेंटेंसेस कैसे बनाए जाते हैं। अगला सेंटेंस, उन चारों में से कोई नहीं आया। उन चारों में से कोई नहीं, कोई नहीं को क्या बोलेंगे? नन। उन चारों में से, none of the four came, none of the four came, चारों में से कोई नहीं आया। जब दो लोग होते हैं तो हम नीदर का यूज करते हैं, neither came, neither of them came. जब भी दो से ज़्यादा हो जाते हैं तो हम नन का यूज करते हैं, none of them came, none of the four came. ऊपर से दूसरे नंबर पे मेरा नाम है, जैसे एक लिस्ट है उसमें ऊपर से दूसरे नंबर पे मेरा नाम लिखा है। English में इसे कैसे कहेंगे? My name is on the second position from the top. My name is the second name from the top. Top से लेकर दूसरी पोजीशन पर मेरा ही नाम है। वैसे अगर कहना है नीचे से दूसरे नंबर पे मेरा नाम है, कैसे कहेंगे? My name is on the second position from the bottom. Bottom से जब हम चलें तो सेकंड पोजीशन पे मेरा नाम है। या फिर the second last name on the list is mine. अंदर वाले कमरे से कुर्सी ले आओ, इसे कैसे कहेंगे? एक कमरा है, उसके अंदर एक और कमरा है, वहां से कुर्सी ले आओ, तो कहेंगे bring the chair from the room inside. जो रूम इनसाइड है ना, जो अंदर रूम है उससे ले आओ। रूम के बारे में बताने के लिए हमने वर्ड बता दिया इनसाइड। कौन सा रूम? जो कि इनसाइड है। Bring the chair from the room inside. इसे ऐसे भी कह सकते हैं, bring the chair from the inner room. Inner room में से चेयर ले आओ। इनर रूम यानी अंदर वाला जो कमरा है। Bring the chair from the inner room. मेरा फ़ोन ऊपर वाले कमरे में रखा होगा, इसे English में आप कैसे कहेंगे? ऊपर वाला कमरा भी बताना है और साथ में ये पॉसिबिलिटी है कि शायद रखा होगा। इस तरह की बात हम मस्ट से बताते हैं। My phone must be in the room upstairs. जो रूम अपस्टेयर्स है ना, जो ऊपर है, वहाँ रखा होगा। My phone must be in the room. Room के बाद हमने अपस्टेयर्स लगा दिया, ये बताने के लिए कि ये रूम जो है ये अपस्टेयर्स है, ऊपर है।
सीढ़ी चढ़ के जब हम जाएंगे ऊपर तो ऊपर मिलेगा ये। My phone must be in the room upstairs. वैसे ही आपके जूते नीचे वाले कमरे में होंगे, इसे आप बताइए। आप इसे कहेंगे your shoes must be in the room downstairs, यानी आपके जो शूज़ है वो उस रूम में होंगे जो डाउन स्टेयर्स, मतलब नीचे वाले कमरे में होंगे। Your shoes must be in the room downstairs. यहाँ से बस तीन दुकान छोड़कर नाई की दुकान है। कई बार हम किसी को एड्रेस बताते वक्त ऐसे बोलते हैं ना, दो घर छोड़ के, तीन घर छोड़ के, चार दुकान छोड़ के। इसे आप कैसे कहेंगे? The barber shop is just three shops away. Three shops away यानी तीन दुकान दूर है, तीन दुकान छोड़ के है। The barber shop is just three shops away. इसे कैसे कहेंगे कि मेरे दोस्त का घर यहाँ से दो घर छोड़ के है, कैसे कहेंगे? इसे आप कमेंट करके बताना। घड़ी को कैलेंडर के ऊपर लगा दो। घड़ी को कैलेंडर के ऊपर लगा दो। इस पोजीशन को English में हम कैसे कहेंगे? इसे कहेंगे put the clock above the calendar. Put the clock above the calendar, कि जो क्लॉक है उसको कैलेंडर के ऊपर रखो। Put the clock above the calendar. कैसे कहेंगे कि घड़ी को कैलेंडर के नीचे लगा दो? इसे आप कमेंट करके बताना। आपका सामान दीवार के सहारे रखा है। जब कोई चीज़ किसी चीज़ के सहारे रखी होती है तो हम कौन सी प्रेपोजिशन यूज़ करते हैं? इसे कहेंगे your luggage is placed against the wall. Your luggage is placed against the wall. Wall के अगेंस्ट रखा है, वॉल के सहारे लगा है, रखा है, आई I mean mean, दीवार से सट के रखा है। Your luggage is placed against the wall. इसे कैसे कहेंगे? क्या वो आपका सामान है जो दीवार के सहारे रखा है? Mention it in the comments. उसने पैकेट अपने साइड में पकड़ा हुआ है। देखो यहाँ पर जो इस बच्चे ने अपने हाथ में ये कोई कुरकुरे का पैकेट या कोई पैकेट पकड़ा है, इसे English में कैसे कहेंगे आप? He is carrying the packet under his arm. क्योंकि आर्म के अंडर है तो हम यहाँ बोलेंगे under his arm. He is carrying बोलो या he is holding बोलो। He is carrying the packet under his arm और he is holding the packet under his arm. ऐसे भी कह सकते हैं he is holding the packet tucked under his arm. He is holding the packet tucked under his arm और he has the packet tucked under his arm. अब ये देखिए, उसने बच्चे को हाथ में लिया हुआ है। जी हाँ, हमको पता है कि गोद को तो English में लैप बोलते हैं, लेकिन हाथ में जब इस तरीके से हमने कुछ पकड़ा होता है तो इसे हम कैसे कहते हैं? काफ़ी बार हम ऐसे, जैसे बच्चे को हम ले लेते हैं या फिर कोई और सामान हमने एक हाथ में पकड़ा होता है, तो इसके लिए हम कहते हैं he is holding the baby in the crook of his arm. In the crook of his arm. जब भी आपको कहना हो कि किसी ने अपने हाथ में इस तरीके से कोई चीज़ पकड़ी हुई है या बच्चे को पकड़ा हुआ है, तो आप बोलेंगे in the crook of somebody's arm. He is holding the baby in the crook of his arm. तो फ्रेंड्स, उम्मीद है कि आपको ये video पसंद आई है। इसी तरह से आप English इंप्रूव करते रहना चाहते हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना अगर आपने अभी तक नहीं किया है तो। बात करते हैं अगले video lesson में। Till then take care and bye bye.